नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट में एक बार फिर से Sandpaper कांड का भूत फिर से मंडराने लगा है और टीम में खलबली मच गई है। हाल ही में Ball Tempering कांड में फंसने वाले क्रिकेटर Cameron Bancroft ने अपने बयान देकर इस मामले को फिर से हवा दे दी है। 2018 में अफ्रीकी दौरे के दौरान गेंद से छेड़खानी मामले में बीते दिनों द गार्जियन को दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि टीम के बाकी सदस्यों के साथ साथ गेंदबाजों की भी इसकी पूरी जानकारी थी। जब से Bancroft का यह बयान सामने आया है, क्रिकेट जगत में इसकी चर्चा शुरू हो गई है। अब इसको लेकर पूर्व ऑस्ट्रेलिया दिग्गज क्रिकेटर Adam Gilchrist और माइकल वॉन का भी बयान सामने आया है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर Adam Gilchrist ने मामले पर बयान देते हुए कहा कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को Sandpaper Gate कांड की और ज्यादा जांच कराने की जरूरत थी। इसी वजह से ये मामला बार बार उठता रहेगा और हर बार कोई आएगा और किसी का नाम ले लेगा। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया इस हालात के लिए जिम्मेदार है। अगर सीए को सख्त संदेश देना होता तो उन्हें गहन जांच करके इस समस्या को जड़ से पता लगाने की कोशिश करनी चाहिए थी। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान Michael Clarke ने तो ठीक उलट बयान दिया। उन्होंने कहा, मुझे इस बात से कोई भी हैरानी नहीं हुई कि Sandpaper Gate के बारे में तीन से अधिक लोग जानते थे। उन्होंने कहा कि Bancroft के खुलासे से हैरान होने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी जिसने क्रिकेट खेला है या क्रिकेट के बारे में थोड़ा बहुत भी जानता है वो इससे हैरान होगा कि तीन से अधिक लोग इसके बारे में जानते थे। Michael Clarke ने भी क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया को कटघरे में रखा और कहा कि सीए को इस पर और अधिक ध्यान देना चाहिए था। आपको बता दें, 2018 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज के दौरान Bancroft को तीसरे टेस्ट मैच के दौरान गेंद पर Sandpaper रगड़ते हुए कैमरे में कैद कर लिया गया था। Cameron Bancroft ने अपने बयान में कहा था कि Steve Smith, David Warner और उनके अलावा ऑस्ट्रेलिया के बाकी गेंदबाजों की भी इसकी जानकारी थी। उस घटना में ऑस्ट्रेलिया और विश्व क्रिकेट को झकझोर कर रख दिया था। तीन खिलाड़ियों पर बैन लगा दिया गया था। न्यूजीलैंड टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजी आक्रमण में Mitchell Starc, Pat Cummins, Josh Hazlewood, Mitchell Marsh और स्पिनर नाथन लियोन शामिल थे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।